Hi friends, welcome back to my channel facts and me in hindi और मैं वर्षा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। तो फ्रेंड्स, कान से रिलेटेड मैं वीडियो डालती रहती हूँ, साथ साथ में और भी हेल्थ रिलेटेड वीडियो डालती हूँ, तो आप उनको भी देखिए। और आज हम जो वीडियो लेकर आए हैं वो है आपके कान के पीछे जो गठानें हो जाती हैं उनके लिए कुछ होम रेमेडी, आप किस तरीके से इन गठानों को ख़त्म कर सकते हैं। कुछ है होम रेमेडी से, पर कोई भी गठान यदि आपके शरीर में है तो उसको एक बार चेकअप कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। जैसे कि मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको आइडेंटिफाई किया था कि कौन सी गठान किस वजह से है, उसके क्या सिम्टम है, तो आप उसको ज़रूर देखिए ताकि आप आइडेंटिफाई कर सकें कि ये गठान किस तरीके से है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि प्रीवियस वीडियो में हमने बात की थी कि जो कान के पीछे गठानें हो जाती हैं वो किस कारण से होती हैं और कौन-कौन सी गठान किस रीज़न से हुई है, उनके पहचान के सिम्टम्स के बारे में बात की थी। और आज हम बात कर रहे हैं कान के जो गठान होती है उसको घरेलू तौर पर आप कैसे ठीक कर सकते हैं और उनको घर पर उपचार करने के बाद अगर आपको फ़ायदा नहीं मिलता है तो फिर आपको डॉक्टर के पास भी जाना चाहिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम यूज़ कर सकते हैं अलसी के बीज यानी फ्लैक्स सीड। अलसी के बीज कान के पीछे होने वाली गठान को ठीक करता है, लेकिन आपको उसे बार-बार प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो इसको आपको किस तरीके से यूज़ करना है, इसको यूज़ करने के लिए आपको चाहिए अलसी। अलसी के बीजों को आपको गर्म कर लेना है और गर्म करने के बाद इसे कॉटन के कपड़े में बांध करके गांठ बांध लेनी है। ये पोटली जैसी बन जाएगी और ये थोड़ी गुनगुनी रहेगी, गर्माहट रहेगी इसमें, और आपको इससे सिकाई करनी है। जब आप रेगुलर इससे सिकाई करेंगे तो आपको इसके रिजल्ट दिखने लगेंगे। दूसरा तरीका होता है आपको आलू बुखारा यूज़ करना है जो कि सूखा हुआ हो। सूखा आलू बुखारा सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद होता है और अगर आपके शरीर में कहीं इन्फेक्शन हो गया हो तो उसको उसके लिए भी आप आलू बुखारे का यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए एक सूखा आलू बुखारा और उसका जूस बनाकर आपको रोज़ाना पीना है। एक सप्ताह में आ, आपको इसका असर दिखने लगेगा। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है जो कि इन्फेक्शन से लड़ने में आपकी मदद करता है। इसके अलावा आप यूज़ कर सकते हैं इसबगोल की छाल या इसबगोल की भूसी जिसे हम बोलते हैं। तो इसमें बहुत सारा फाइबर होता है जो कि आपके सूजे हुए नोड्स को नरम करता है, उसकी सूजन कम होती है और गठान के आकार को कम करने में मदद करता है। साथ साथ में आपके डाइजेशन के लिए भी अच्छा होता है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसको यूज़ कैसे करना है, इसके लिए आपको चाहिए इसबगोल का पाउडर जो कि आपको हम किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। इसे पानी में मिलाकर सुबह खाली पेट लेना है और इससे आपकी गांठ कम हो जाएगी। नेक्स्ट होता है एलोवेरा। एलोवेरा जेल का इस्तेमाल आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम के लिए किया जाता है। तो एलोवेरा का इस्तेमाल करने से आपकी स्किन की देखभाल होती है, साथ ही इसके इलाज से आपकी जो गठान है, सूजन है, वो भी कम होती है और उसका आकार कम होने लगता है। तो एलोवेरा दर्द और सूजन दोनों में बहुत अच्छे से काम करता है। नेक्स्ट होता है कैस्टर ऑयल, जैसे कि आप उसे अरंडी का ऑयल कहते हैं। तो ये भी आपके जहाँ गठान है उसके आसपास लगाने से आपके इससे जो गठान है उसको नमी देता है। और यदि आपको बहुत सारी गांठें हैं और आप इसका यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ ये आपके प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत करने का काम करता है। तो जहाँ भी आपके गठान है जो सूजन की वजह से है तो आप उसको पाँच मिनट के लिए लगा कर रख सकते हैं और उसके बाद आप थोड़ा सा गरम करके पंद्रह मिनट के लिए इसे रख दें और पाँच मिनट के लिए इसको जगह पर लगाएं। तो ये आपके गठान की सूजन को कम करता है और उसके आकार को कम करने में मदद करता है। इसके अलावा आप यूज़ कर सकते हैं पपीता। पपीता बहुत ही अच्छा और फ़ायदेमंद फल होता है जो विटामिन ए से भरपूर होता है। साथ ही साथ आपके डाइजेशन को भी बहुत इम्प्रूव करता है। इसमें बहुत सारे एंजाइम होते हैं जो कि सूजन को कम करते हैं। तो इसके जो अगर आपकी गठान है उसकी सूजन हो गई है तो फिर आप पपीते का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि आपको सूजन को कम करने में मदद करता है, साथ ही बैक्टीरिया को मारने का काम करता है। तो आप पपीता का इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल सेफ़ होता है। इसके अलावा होता है अंजीर। अंजीर भी आपकी गांठ को गर्माहट देती है और जिसके कारण से उसका आकार कम होता है। तो आप अंजीर को दो हिस्सों में तोड़ लें और इसके कान के पीछे जहाँ पर आपकी गठान है वहाँ रगड़ें और इस क्रिया को आपको बार-बार करना है। इसके अलावा आप यूज़ करते हैं सेब यानी कि एप्पल। इसमें इसका उपयोग बहुत अच्छे तरीके से किया जा सकता है। सारी होम रेमेडी बहुत ही सेफ़ हैं, तो आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एप्पल का इस्तेमाल आपको कैसे करना है, इसका सिरका आपको सुबह खाली पेट पीना है और इसके साथ ही यह विटामिन सी से भरपूर होता है और आप इसमें गर्म पानी मिलाकर पी सकते हैं। इसके साथ साथ में आपको कुछ बातें ज़रूर ध्यान रखनी है, आपके खाने पीने में कुछ चेंजेस करने हैं और इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा पोषक तत्व वाला और संतुलित भोजन लेना है और अदरक, लहसुन, मिर्च जो कि गांठ बनने से रोकते हैं, इन चीज़ों को लेना है। चार से पाँच गिलास आपको पानी पीना है ताकि आपके जो टॉक्सिन्स हैं वो बाहर निकल जाएं। आप गेहूं का बना हुआ खाना लें, शुगर में राल की मात्रा बढ़ा सकते हैं जो कि गांठ बनने को रोकता है। तो अगर आपकी गांठ फिर भी सही नहीं होती है तो डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें, उनको दिखाएं। हो सकता है ये किसी और बीमारी का सिम्टम हो या और किसी वजह से गांठ हो गई हो।
तो ये घर कुछ घरेलू उपाय है जो कि बिल्कुल तरी, पूरी तरीके से सेफ और सुरक्षित है, तो आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। आठ दस दिन के बाद भी अगर आपको इसमें कोई चेंजेस नहीं होता है, कोई फ़ायदा नहीं मिलता है, तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। आई होप आपको वीडियो पसंद आए होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट्स करें।